एक सरकारी मुलाजिम मनोज वर्मा नाम है इसका, साढ़े तेरह हज़ार रुपये खा गया आज से दो साल पहले मेरे, ठीक है, ज़्यादा दूर का नहीं है, यहीं का है, मेरे चरखी दादरी का। आज से दो साल पहले रात में पंजाब से इसको मैं बच्चे दिलवा के लेके आया था, जिसमें इसके पास साढ़े तेरह हज़ार रुपये कम पड़ रहे थे, मैंने अपनी जेब से इसको दिए, ठीक है। जब ये आपसे बच्चे खरीदने के लिए आएगा तो मियाँ बीबी दोनों आते हैं, आपसे मीठी मीठी बातें करते हैं, दो बार तीन बार चार बार आपसे कैश में Puppy लेते हैं, लेकिन उसके बाद आपको कहेंगे कि सर हमारे पास पैसे कम पड़ रहे हैं, आप हमारे को दिलवा दो, ठीक है, और हम बच्चे सेल करने के बाद आपको पेमेंट कर देंगे। उसके बाद दो चार दिन, दस दिन, बीस दिन, महीना भर तो ये आपको बहकाते रहेंगे कि भाई आज डाल रहा हूँ, एक घंटे में डाल रहा हूँ, दो घंटे में डाल रहा हूँ, लेकिन फिर आपके फ़ोन उठाने बंद, आपको हर जगह से ब्लॉक कर देंगे। तो इसके घरवाले का नंबर था मेरे पास, मैंने उससे भी संपर्क किया, मैंने उसको कहा कि भाई भाई मेरे पैसे दिलवा दो। उसका जवाब था कि भाई मैंने जब आपसे बच्चे नहीं लिए तो मुझे क्यों बोलते हो, आपने बच्चे मनोज को दिया तो मनोज से बात करो, मैं उसकी कुछ नहीं लगती, मेरा कोई जिम्मेदारी नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं ये पूछ रहा हूँ मेरे भाई, क्या तेरे माँ बाप ने यही शिक्षा दी है तेरे को कि लोगों के साथ व्यवहार बना के और उनके पैसे खा जा? और दूसरी बात, अभी तेरा छः सात महीने का लड़का है, क्या शिक्षा देगा उसको, चोर बनाएगा उसको तू। अब लोगों से, कई भाइयों से मैंने कहा, क्योंकि देखो मेरे साथ तो संपर्क टूट चुका है, टूट चुका है, तो मैंने कई भाइयों को बोला कि भाई इसको बोलो मेरे पैसे दे देगा। तो ये सब कोई ये कहता कि भाई मैंने कोई पैसा नहीं देना इसका। तो भाई एक बात बता, जब दस बीस आदमियों के सामने मैं तेरी बेइज्जती कर रहा हूँ तो तू मुझे फ़ोन कर, मेरे से बात कर कि भाई किस चीज़ के पैसे, उस चीज़ के पैसे जब रात में तेरे साथ मैंने धक्के खाए और पंजाब से मैं बच्चे दिलवा के लेके आया था दो साल पहले, और आज तक तूने पैसे नहीं दिए। तो इस भाई की पूरी डिटेल मैंने वीडियो बना के रखी हुई है, कैसी इसकी शक्ल है, कैसी इसकी घरवाली की शक्ल है, कहाँ इसकी दुकान है, वेस्ट बंगाल में इसकी पेट शॉप भी है, और मोबाइल नंबर क्या है, बगल वाली दुकानों के मोबाइल नंबर क्या है, पूरी लोकेशन निकाल रखी है मैंने, और इसका गांव कौन सा है, सारे एड्रेस हैं, कौन सी व्हीकल नंबर है, सब कुछ है इसका। तो जो भी Breeder भाई इस वीडियो को देख रहा है ना, वीडियो को शेयर कर देना। बस ये है कि भाई और किसी Breeder भाई को चुना ना लगे।
यह फौजी भाई सनसपुर गांव है इसका, चरखी दादरी के पास, और ये इसकी घरवाली है। दोनों जहाँ भी जाते हैं बच्चे खरीदने के लिए पहले प्रेम भाव बनाते हैं अच्छे तरीके से, एक दो बार तीन बार नगद में बच्चे ले लेते हैं और dog ले लेते हैं, उसके बाद ये खा जाते हैं जी पैसे, उधार पे लेके जाएंगे फिर ये, ठीक है। लेकिन इनको ये नहीं पता था कि पंगा किससे ले लिया इन्होंने। तीन साल हो गए करीबन करीबन इंतज़ार करते हुए, लेकिन इन्होंने कभी दोबारा मुड़ के जवाब नहीं दिया है। इनको ये नहीं पता कि मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मेरे पास सारी लाइव लोकेशन है जो इसके ये वर्मा पेट शॉप रही और इसकी गली में जितनी भी दुकानें हैं दस पंद्रह किलोमीटर तक, सबका नक्शा मैं निकाल सकता हूँ और सबके पास फ़ोन करके इस भाई की तसल्ली से इज्जत करूँगा, ठीक है। और सभी से निवेदन है इस भाई से बच के रहें, क्योंकि ये आपके पैसे खाएगा। साढ़े तेरह हज़ार रुपये मेरे खाए बैठा है, दो साल से ऊपर हो गए।